दोस्तों अगर आप एक वीडियो क्रिएटर हो तो आपको अपने फ़ोन को अपने पीसी में मिरर करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है। आप किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो या फिर वायर के थ्रू अपने पीसी में अपने फ़ोन को देखते हो। जब भी आप वीडियो क्रिएट करते हो, खास करके इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो जिसमें आपको फ़ोन को और पीसी को साथ में दिखाना होता है, तो फ़ोन का रिकॉर्डिंग आप अलग कर लेते हो, पीसी का अलग कर लेते हो। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन के स्क्रीन को कैसे पीसी में लाइव देख सकते हो। जो जो फ़ोन पे करोगे वो डायरेक्ट पीसी में दिखेगा, और वो भी बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज किए। आपको जो भी बताएंगे वो पीसी के अंदर ही ये एप्लीकेशन है, डायरेक्ट आपको विंडो में ये एप्लीकेशन मिलता है। कैसे करना है, सबसे पहले हम यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करते हैं, ठीक है। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। अभी सबसे पहले क्या करना, सेटिंग में आना, ठीक है। यहाँ पे आना और यहाँ पे प्रोजेक्शन सर्च करना, ठीक है। तो यहाँ पे हमने प्रोजेक्शन सेटिंग सर्च कर लिया है, कुछ इस तरीके से इसको आप ओपन कर लेना, ठीक है। यहाँ पे फ़ोन रख देते हैं साइड में, और प्रोजेक्शन सेटिंग को ऑन करने के बाद जो है गाइज, यहाँ पर देखिए ये वाला ऑप्शन जो है देख रहे हैं ना, आपका ये ऑन नहीं रहेगा, ये वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं ना ये नहीं आएगा आप में, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे जो है ना इंस्टॉल किया हुआ है। तो आपको क्या करना है, प्रोजेक्शन जैसे आप सर्च करोगे ना तो इसके इससे पहले आपको यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर पहले डाउनलोड करना होगा, इसी में डायरेक्ट यहीं पे डाउनलोड करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे आना है और सर्च में टाइप करना है O P T I O optional, ठीक है, ऑप्शनल फीचर्स, ठीक है, ये वाला सर्च करना है। इसको सर्च करने के बाद जो है ना यहाँ पर देख सकते हैं ऐड एन ऑप्शनल फीचर, इस पर क्लिक करना, यहाँ पे व्यू फीचर्स पे, ठीक है। जब इस पर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आपको टाइप करना है वायरलेस, वायरलेस डिस्प्ले। जब आप यहाँ पे टाइप करोगे तो यहाँ पे नीचे शो हो जाएगा। सिंपली क्या करना, उसको यहाँ से सिलेक्ट करना, यहाँ पे चेक मार्क का ऑप्शन आएगा, चेक मार्क करके नीचे में आपको इंस्टॉल का ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। तो सिंपली यहाँ से आप इंस्टॉल कर, इसको हम साइड कर देते हैं। तो यहाँ से सिंपली क्या करोगे, चेक मार्क करोगे और इंस्टॉल पे क्लिक करना है, नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर देना है। इंस्टॉल होने के बाद जो है ना, जब फिर से यहाँ पे आओगे, ठीक है, और यहाँ पे आने के बाद जो है ना प्रोजेक्शन जैसे आप टाइप करोगे और इसके बाद इसको जब ओपन करोगे ना तो इसके बाद ये वाला ऑप्शन खुल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये ऑप्शन खुल के आने के बाद यहाँ पर क्लिक करना और यहाँ पे अवेलेबल, यहाँ पे एवरीवेयर इस पर क्लिक कर देना और दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फर्स्ट टाइम पे कर देना और जो पिन जो है ना इसमें नेवर रखना, ठीक है। ये करने के बाद जो है ना आपको क्या करना है, अपने फ़ोन को लेना है, ठीक है। चलिए हम एक फ़ोन को ले लेते हैं और यहाँ पे करते हैं क्या, इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से दिखे। चलिए यहाँ पे इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैंने ऑन कर दिया। अब यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हैं, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे स्क्रीन कास्ट दिख रहा है आपको, ठीक है। स्क्रीन कास्ट अगर नहीं दिखता आपको तो थ्री डॉट पे ऊपर क्लिक करना और एडिट टाइटल पे क्लिक करना और यहाँ पे देखना कहाँ पे स्क्रीन कास्ट, ठीक है। नीचे में, नीचे में जहाँ पे रहेगा प्लस आइकन पे क्लिक कर देना, ऊपर आ जाएगा।
तो यहाँ पे स्क्रीन कास्ट पे हम क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद क्या करना है, इसका आपको वाईफाई ऑन कर देना है, ठीक है, और ब्लूटूथ, वाईफाई ब्लूटूथ ऑन रखना। और यहाँ पर जैसे ही ऑन रखोगे ना तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा क्रिएटिव आ रहा है, जो कि यहाँ पे मेरा पीसी का नाम है क्रिएटिव, ठीक है। तो इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे और स्टार्ट पे जैसे क्लिक करेंगे ना गाइज, जस्ट गाइज मैंने जो है ना यहाँ पर क्लिक किया, ठीक है, इस वाले नोटिफिकेशन पैनल पे, तो यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन आ रहा है, बट ये कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो अभी फिर से मैंने यहाँ पे इसको पहले कैंसिल करते हैं, ठीक है, और यहाँ से फिर से करते हैं यहाँ पे, ठीक है, क्लिक स्क्रीन कास्ट, और यहाँ पे करते हैं नोटिफिकेशन पे फिर से यहाँ पे क्लिक, ठीक है, और स्टार्ट नाउ. यहाँ पे नोटिफिकेशन आया, यहाँ पे क्लिक किए और यहाँ पे अलाउ वंस जो है ऑलवेज अलाउ करते हैं और ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए मेरा फ़ोन जो है ना यहाँ पे अब कनेक्ट हो रहा है। जस्ट थोड़ा देर और वेट करते हैं। यहाँ पे देखिए तो फाइनली गाइस थोड़ा देर और वेट करते हैं और यहाँ पे देखिए फ़ोन कनेक्ट हो चुका है। अब जैसे जैसे हम काम करेंगे यहाँ पे यहाँ पे शो होगा। तो कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन को अपने पीसी में कनेक्ट कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा है लाइक करके बताना है, चैनल पहली बार हो सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching guys, bye bye and take care.